बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं dear students, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। dear students, second year के इंग्लिश के मिस्टर चिप्स के क्वेश्चन मैं शेयर कर चुका हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐसे जो हैं वो भी शेयर कर चुका हूँ। इसके अलावा सोल्ड गैस पेपर जो पिछले साल का था वो भी शेयर किया हुआ है। फुल बुक के जो क्वेश्चन आंसर हैं इजी करके वो भी शेयर किए हुए हैं। सोल्ड ईडियम्स भी शेयर किए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर एक दफ़ा फिर आपको जस्ट अल्फ़ाबेट बता देता हूँ जहाँ से ज़्यादातर ईडियम्स बनते हैं, ताकि आप वही सेट जो है ईडियम्स के कर लें। उसके बाद जो है Important Paragraph जो है, जो कि असल वीडियो बनाने का मकसद है, Important Paragraph आपको बताना, तो फिर मैं उसकी जानिब मूव करूँगा। तो सबसे पहले जो है आपको इंपॉर्टेंट ईडियम्स जो है वो बता देता हूँ, बल्कि सेट बता देता हूँ। ईडियम्स मैंने ऑलरेडी सॉल्व शेयर किए हुए हैं। अगर आप लोग सर्च करेंगे तो जो चीज़ मर्ज़ी सर्च किया करें, बार बार कहता हूँ, मतलब idioms guess by HBSA education, साथ बाय लिख के HBSA education लिख दिया करें। उस तरह जो टॉप पर वीडियो आएगी तो वो वीडियो जो है वो आ, समझें आप लोगों के लिए मैंने बनाई होगी, तो आप इस तरह सर्च कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट ईडियम्स जो हैं ए अल्फ़ाबेट वाले जो हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट, उसके बाद जो है बी अल्फ़ाबेट वाले, और उसके बाद जो है वो टी अल्फ़ाबेट वाले। तो ये तीन जो हैं वो मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं जो कि आप अच्छे से तैयार करें। सम टाइम ऐसा होता है कि इन्हीं तीनों में से ही जस्ट ईडियम्स जो हैं वो पूछे जाते हैं, एक आध के अलावा। तो अगर आप मज़ीद अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो फिर आप इनके साथ जो है सी और एम वाले भी ऐड कर लें। तो टोटल ये पांच अल्फ़ाबेट हैं। अगर आप इनको अच्छी तरह करेंगे तो आपका पूरा जो ईडियम्स वाला पोर्शन है तो आपका हो जाएगा। बाकी मैंने इनफरादी तौर पर जो है वो गेस शेयर किया हुआ है, सोल्ड गेस शेयर किया हुआ है, तो आप वो देख लीजिएगा। इसके अलावा अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो फिर आर आई पी और एफ वाले ये भी सम टाइम आ जाते हैं, आर आई पी और एफ वाले, तो इनको भी आप देख लीजिएगा। तो ये वो अल्फ़ाबेट हैं जिनको आप अच्छे से तैयार कर सकते हैं। उसके बाद पैराग्राफ की जानिब मूव करते हैं। तो dear students, इंग्लिश के जो पैराग्राफ आते हैं, आता है पंद्रह नंबर का। सबसे पहले तो आप लोगों जो मतलब बच्चे पढ़ने वाले हैं जिनकी इंग्लिश के पीछे बेस अच्छी है, तो वो बच्चे तो ईज़िली जो है वो इंग्लिश ग्रामर पर थोड़ा बहुत जो अबूर रखते हैं टेंस वगैरह को लेकर, तो वो जो है इस पैरा को आसानी से कर लेते हैं। लेकिन मोस्टली बच्चे जो हैं वो इस पैरे को नहीं कर पाते पैराग्राफ को, क्योंकि बुक में जो है वो किसी बुक में 200 प्लस, किसी में 150 प्लस एंड 300 तक भी ये पैराग्राफ जो है वो दिए हुए हैं। तो इसलिए बच्चे जो हैं बहुत ज़्यादा नंबरिंग देकर परेशान हो जाते हैं। वो इस वजह से दिए हुए हैं क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट चीज़ बताऊं कि बहुत कम जो है पैराग्राफ जो है वो रिपीट होता है, इसलिए इसका आइडिया लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि मोस्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ जो है वो कौन सा है और कौन सा पैराग्राफ जो है वो पेपर में आएगा। लेकिन आप लोगों ने परेशान नहीं होना।
मैंने यहाँ पे टॉपिक्स के लिहाज से जो है पैराग्राफ जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट मैंने निशान लगाए हुए हैं, आप लोगों को वो स्क्रीन पर भी शो हो जाएंगे। तो आप लोगों ने जो है वो टॉपिक्स जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है उस टॉपिक से रिलेटेड जो पैराग्राफ होंगे आपने वही कर लेने हैं। इस तरह जो क्या होगा कि आप लोगों का मतलब टॉपिक जो है उस टॉपिक से जो भी पैराग्राफ पूछा जाएगा तो आपने अगर तैयार किया हुआ तो आप आसानी से ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन जो है वो कर सकते हैं। मोस्टली बच्चे जो कि छोड़ आते हैं। तो मैं उलट तरतीब लेके चलता हूँ ताकि आप लोग जुड़े रहें वीडियो के साथ और एंड तक वीडियो देखें। तो सबसे पहले जो है जो उलट के लिहाज से जो एंड में होगा, जैसे जैसे पीछे जाऊंगा उसी तरह उसकी इंपॉर्टेंट जो है वो बढ़ती जाएगी इंपॉर्टेंस। सबसे पहले जो मैंने रखा है वो है दोस्ती या अपनी ज़ात के मुतालिक। अपनी ज़ात के मुतालिक ये है कि आदमी अपनी किस्मत ख़ुद बनाता है, जो टेंथ में भी था। और उसके बाद जो है दोस्ती मुतालिक, दोस्ती एक बड़ी नेमत है, ये अक्सर पेपर में पूछा जाता है, एक आध दफ़ा पूछा गया है, दोस्ती एक बड़ी नेमत है। तो इसको मैंने लास्ट में रखा है इम्पोर्टेंस के लिहाज से। दोस्ती और अपनी ज़ात के मुतालिक जो टॉपिक है ये फर्स्ट नंबर पे आ गया नीचे से। उसके बाद सेकंड जो है वो है शहर या शहरी ज़िंदगी, देहाती ज़िंदगी और पाकिस्तान के नौजवान। पाकिस्तान के नौजवान जो है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, अक्सर टॉपिक ये भी पूछा जाता है, लेकिन याद रखिएगा नीचे से बता रहा हूँ। तो इसमें आजकल के नौजवान जो है इस तरह या क़ायद आज़म का नौजवानों से ख़िताब, इस तरह के जो पैराग्राफ हैं वो नौजवान ने पाकिस्तान के जो वो है उसमें आते हैं। उसमें बड़े शहरों में ज़िंदगी जो है मसरूफ़ है, ये दो तीन दफ़ा जो है वो पूछा जा चुका है, तो इस लिहाज से ये इम्पोर्टेंट है, तो आप लोग जो है वो ख़ुद देख लीजिएगा। उसके बाद हम मूव करते हैं नेक्स्ट ऊपर की जानिब। तो फिर जो है मौजूदा दौर, मौजूदा दौर जो है साइंसी दौर है या फिर मौजूदा दौर के मसाइल, जैसे बिजली मसला है मौजूदा दौर का, और भी कई मसाइल हैं, तो आलूदगी मसला है मौजूदा दौर का। तो इस तरह मतलब मौजूदा दौर के साइंसी दौर के लिहाज से और जो है मसाइल के लिहाज से ये टॉपिक वाले जो पैराग्राफ हैं तो वो भी इम्पोर्टेंट हैं। तो इसमें दो जो है पेपर में ज़्यादा जो पूछे जा चुके हैं, एक है हम साइंसी दौर में रह रहे हैं और दूसरा है मौजूदा ज़माना साइंस का है। ये जो दो हैं ये इस टॉपिक के मोस्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ हैं। उसके बाद हम मूव करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है शख्सियत के मुतालिक। अब शख्सियत के मुतालिक जो है वो सबसे ज़्यादा जो पूछे जाना वाला है वो दो टॉपिक हैं, एक है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक और सेकंड है क़ायद आज़म के मुतालिक। तो इन दो टॉपिक्स के, इन दो शख्सियत के मुतालिक जो है वो अक्सर जो है पैराग्राफ जो है आपके पेपर में आ जाता है, तो इनको आप लोगों ने तैयार कर लेना है। और कभी कभी हमारे कौमी शायर या अल्लामा इकबाल के बारे में भी आ जाता है। तो तीन टोटल शख्सियत हैं जिनके मुतालिक अक्सर पैराग्राफ जो है वो पूछा जाता है।
उसके बाद जो है पाकिस्तान के मुतालिक। अब पाकिस्तान के मुतालिक पाकिस्तान के मसाइल भी आ सकते हैं, पाकिस्तान की दुश्मनी भी आ सकती है, पाकिस्तान के बहुत अंदरूनी बैरूनी दुश्मन हैं, और इसके अलावा जो है पाकिस्तान की हुब वतनी या खूबी के बारे में भी आ सकता है। तो जो पेपर में पूछे जा चुके हैं और मोस्ट इम्पोर्टेंट पैराग्राफ हैं, उनमें सबसे पहला है पाकिस्तान के बहुत से दुश्मन हैं, ये बहुत इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है। दूसरा है इसमें पाकिस्तान बहुत से अंदरूनी और बैरूनी मसाइल में घिरा हुआ है, ये दूसरे नंबर पर मोस्ट इम्पोर्टेंट ये दो पैराग्राफ हैं। जो टॉपिक मैंने आपको बताया है पाकिस्तान के मुतालिक जो टॉपिक है उसके ये दोनों पैराग्राफ जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, ये भी पैराग्राफ अक्सर पूछा जाता है। और लास्ट में हिंदुस्तान की और पाकिस्तान की दुश्मनी के बारे में या फिर मसला कश्मीर को लेकर भी अक्सर जो है वो पैराग्राफ जो है आपका से पूछा जा सकता है। सबसे इम्पोर्टेंट जो पैराग्राफ टॉपिक है, पैराग्राफ नहीं पैराग्राफ टॉपिक है, मैंने आपको पहले कहा था टॉपिक बताऊंगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो पैराग्राफ टॉपिक है वो है इल्म या तालीम और किताबें। इल्म या तलीम और किताबें, ये टॉपिक जो है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जिसके बारे में कई दफ़ा इनमें से पैराग्राफ जो है वो रिपीट हुए हैं। तो वो कौन से जो रिपीट हुए हैं, तो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट मैंने आपको कहा था उलट लेके चलूँगा। तो इल्म एक अजीम कुव्वत है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। और किताबें अजीबी अजीब नेमत है, ये भी इम्पोर्टेंट है। मुझे किताबें पढ़ने का शौक़ है, ये मतलब ये भी अक्सर पूछा जा चुका है। और तलीम का असल मकसद जो है ये पैराग्राफ जो है इम्पोर्टेंट है। अब मैं एक दफ़ा फिर आपको रिवाइज कर देता हूँ। पहला टॉपिक जो इम्पोर्टेंट है स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब अरेंज सीधा कर रहा हूँ अरेंजमेंट। मोस्ट इंपॉर्टेंट है इल्म, तलीम और किताबें के मुतालिक, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से पैराग्राफ पूछे जाते हैं। दूसरे नंबर पे पाकिस्तान के मुतालिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो पाकिस्तान के मुतालिक। तीसरा जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट शख्सियत के मुतालिक, ये तीसरे नंबर पे है। चौथे नंबर पे जो टॉपिक है वो है मौजूदा दौर के बारे में, मौजूदा दौर के बारे में कुछ भी हो सकता है। पांचवें नंबर पे जो है वो शहरी या शहरी ज़िंदगी, शहर या शहरी ज़िंदगी या फिर देहाती ज़िंदगी और नौजवानों के बारे में, ये पांचवें नंबर पे है। और लास्ट नंबर पे जो है वो है दोस्ती या अपनी ज़ात के मुतालिक। तो ये मतलब आप लोगों का पैराग्राफ जो है टॉपिक्स का कुछ Guess था जो कि मैंने बड़ी रिसर्च करके बनाया है। तो चैनल पे न्यू है, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इंशाल्लाह और भी बहुत कुछ आपको यहाँ पे देखने और सुनने को मिलेगा जो कि आपकी स्टडी के लिहाज से जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।